नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study quiz with Nirmala YouTube channel पर स्वागत है। हम यहाँ पे बात करेंगे mptet जो एग्ज़ाम अभी चल रही है 14 मार्च का '2nd shift का पेपर। मैंने इससे पहले फर्स्ट शिफ्ट का पेपर अपलोड किया है, जिस किसी ने वो पेपर नहीं देखा है तो देख लीजिए, पेपर में बदलाव हुआ है। और आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिले, जिसे आप तुरंत देखें, अपने दोस्तों में शेयर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी है। तो यहाँ पर हम लगभग 40 प्रश्नों पर बात करेंगे। तो पहला प्रश्न है, हवा में ध्वनि का वेग कितना होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा 332 मीटर प्रति सेकेंड। नेक्स्ट है, टेनिक अम्ल किसमें पाया जाता है? तो ये चाय में पाया जाता है, टेनिक अम्ल चाय में पाया जाता है। नेक्स्ट है, मलेरिया रोग से शरीर का प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? मलेरिया रोग से शरीर का प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? तो स्प्लीन है। सेरीकल्चर किससे संबंधित है? तो सेरीकल्चर रेशम उत्पादन से संबंधित है। नेक्स्ट है, प्रवचन विधि किस शिक्षण विधि से संबंधित है? तो ये गद्य शिक्षण विधि से संबंधित है। नेक्स्ट है, पियाजे के अनुसार बच्चे किसके दौरान ध्वनियों के साथ प्रयोग करते हैं? संवेदी प्रेरक अवस्था। मैंने आपको बार-बार बोला है कि पियाजे, कोहलबर्ग ऐसे दो मनोवैज्ञानिक हैं जिनसे बार-बार प्रश्न आ रहे हैं, अधिगम से आ रहे हैं, सिद्धांत से आ रहे हैं, प्रतिपादक प्रवर्तक पूछे जा रहे हैं, अधिगम से आ रहे हैं। तो आप इन चीज़ों को अच्छे से पढ़ लें, आपको खुद पता चल रहा होगा, डेली आप पेपर देख रहे हैं कि कैसे क्या प्रश्न आ रहे हैं। मूल शिक्षा के समर्थक कौन थे? तो मूल शिक्षा के समर्थक थे महात्मा गांधी। नेक्स्ट है, थॉर्नडाइक ने अपना प्रसिद्ध प्रयोग किया था बिल्ली पर। थॉर्नडाइक, हल, पावलोव, स्किनर, गेस्टाल्टवादी, लेविन, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनके जो सिद्धांत है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनसे प्रश्न पूछे ही जाते हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? बिल्ली। बालक का सामाजिक विकास प्रारंभ होता है तो कब से होता है? तो पूर्व बाल्यावस्था से होता है। राइट आंसर हमारा होता पूर्व बाल्यावस्था। सक्रिय अधिगम के लिए अधिगम का परिवेश क्यों महत्वपूर्ण है? सहयोग के माध्यम से ज्ञान विकसित करने के लिए। भाषा शिक्षण में मूल्यांकन उपागम का प्रवर्तक कौन है? B S Bloom. Next है, शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा 7। लाइकेन सहजीवी पाए जाते हैं तो शैवाल और कवक में। नेक्स्ट है, जीन बने होते हैं तो जीन डीएनए से बने होते हैं।
नेक्स्ट है, कौन सा जीवमंडल का अजैविक घटक नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा कवक। एक मार्ग का संबंध किससे है? यहाँ पे होगा किससे है, तो राइट आंसर हो जाएगा गुणवत्ता से है। नेक्स्ट है, ओजोन परत के निर्माण में कौन सी गैस सहायक है? तो ओ थ्री ओ थ्री सहायक है। समुदाय शब्द किस भाषा का है? तो समुदाय शब्द लैटिन भाषा का शब्द है। राइट आंसर हमारा हो जाता लैटिन भाषा। सद्गुण में कौन सी संधि है? तो सद्गुण में व्यंजन संधि है। मैदान की गणना किस श्रेणी के स्थल रूपों में की जाती है? तो द्वितीय श्रेणी के स्थल रूपों में की जाती है। नेक्स्ट है ट्वेंटी वन, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो ये शिमला में है। अनुसंधान संस्थान से बार बार प्रश्न पूछे जा रहे हैं, वन अनुसंधान कहाँ है, केंद्रीय शुष्क कहाँ है, इस तरीके से। तो आप जितने भी अनुसंधान संस्थान हैं उनको अच्छे से पढ़ लीजिए। नेक्स्ट है, एनसीएफ 2005 के अनुसार अधिगम क्या है? तो अधिगम एक सक्रिय सामाजिक है। किसके अकॉर्डिंग? एनसीएफ 2005 के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट है, कक्षा में परस्पर समाज से क्या उभर कर आना चाहिए? विचार। आलोक का विलोम क्या होगा? आलोक का हो जाएगा अंधकार। नेक्स्ट है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ? तो ये हुआ था 1 अप्रैल 2010 को। इसरो की पहली महिला निर्देशक कौन थी? तो राइट आंसर है अनुराधा टीके। अनुराधा टीके इसरो की पहली महिला निदेशक थी। इसरो से भी बार बार प्रश्न पूछे जा रहे हैं। एनसीएफ 2005 भी आप अच्छे से पढ़ लीजिए। मंगलयान कब लॉन्च हुआ था? तो मंगलयान 5 नवंबर 2013 को लॉन्च हुआ था। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी किसकी पंक्ति है? यहाँ पर पंक्ति दी गई है कि प्रभु जी तुम चंदन हम पानी किसकी है? तो राइट आंसर हो जाएगा रविदास जी की। क्रिकेट में सबसे ज्यादा रन किसने बनाए? तो राइट आंसर होगा सचिन तेंदुलकर। नेक्स्ट है, चीन में कौन सी नदी बाढ़ का कारण बनती है? तो पीली नदी राइट आंसर होता। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो रतौंधी रोग होता है। रामसर संधि का आयोजन कब हुआ था? तो रामसर संधि का आयोजन हुआ था 2 फरवरी 1971 को। रामसर संधि से बार बार प्रश्न पूछे जा रहे हैं। चिपको आंदोलन, अप्पिको आंदोलन, इन चीज़ों को भी आप अच्छे से पढ़ लें। नेक्स्ट है, ओजोन गैस का क्षरण कैसे होता है? तो सीएफसी गैस, यानी जो सीएफसी है उससे ओजोन गैस का क्षरण होता है। चुंबकीय क्वांटम संख्या किससे संबंधित है? तो ये अभिविन्यास से संबंधित है। नेक्स्ट है, द्वितीयक उपभोक्ता कौन है? तो द्वितीयक उपभोक्ता होता है मेंढक। ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर देना था तो आंसर होगा मेंढक। ग्रीन हाउस गैस की संकल्पना किसने की थी? तो ये की थी जोसेफ फोरियर ने। राइट आंसर हमारा हो जाता है जोसेफ फोरियर। तो यहाँ पर हमने देखिए लगभग 35 से 40 प्रश्न।
इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।